तो झारखंड के राज्य सरकार के तगलुकी फरमान के कारण अब तक 11 युवकों की जान चली गई है और सरकार एक संवेदना भी प्रकट नहीं कर रही है। उसके विपरीत सरकार के प्रवक्ताओं और युवाओं पर ही दवा और नशा कर दौड़ने का आरोप लगा रहे हैं। जिस तरह से भादों के उमस भरी गर्मी में उत्पाद विभाग में सिपाही की भर्ती को लेकर दौड़ हो रहा है और उस दौड़ में अभी तक 11 अभ्यर्थियों की मौत हो चुकी है। उससे लगता है कि राज्य सरकार नौकरी नहीं मौत बांटने का काम कर रही है। वहीं नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने उत्पाद विभाग सिपाही दौड़ में अरुण कुमार की मौत के बाद उसके परिजनों से मुलाकात करने के दौरान कही है। वे छतरपुर विधानसभा क्षेत्र के कौवाल में मृतक अरुण कुमार के परिजनों से मुलाकात करने पहुंचे थे। वहीं नेता प्रतिपक्ष ने पूरे मामले पर परिजनों को एक केस करने का सुझाव दिया। वहीं पार्टी के तरफ से इस मामले पर एक जनहित याचिका दायर करने की भी बात कही। उन्होंने कहा है कि इस सरकार को सभी मृतकों के परिवार को मुआवजा एवं सरकारी नौकरी देना होगा।
सा आगे आना होगा। आप लोग अगर हथियार डाल दीजिएगा तो हम लोग चाह करके भी कुछ नहीं कर पाएंगे, चीज़ें समाप्त हो जाएंगी, क्योंकि लाश जल गया, अब आपके पास कोई आधार भी नहीं बचा हुआ है। और ये सारे लोग जितने 11 लोग मरे हैं, सबको हम लोगों का ये है कि इंडिविजुअल भी केस हो और एक PIL भी उनके द्वारा हाई कोर्ट में हो जाए। क्या सर?
PIL जरूरी नहीं है कि यही लोग करें, इन लोगों को पैसा कहाँ है कि मुकदमा कर जा करके लड़ेंगे। तो PIL तो करना चाहिए था पार्टी की ओर से या पार्टी किसी ऑर्गेनाइजेशन
बस यही तो बात यही तो बात है।
हम यदि सक्षम रहते इस सब के लिए सर, तो हमारा दशा यही रहता।
की ओर से। हाँ
PIL करने का तो और हम लोग सिस्टम निकालेंगे,
ये दाने दाने के मुहताज है।
हाँ, अपना कोई एडवोकेट खड़ा करके अपना फाइल कराना पड़ेगा।
PIL करने का तो और सिस्टम हम लोग निकालेंगे, लेकिन इंडिविजुअल केस कंप्लेन करने में बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, उसको हम लोग कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट।
हाँ, एक एक।
कि भाई ये विषय तो हम लोग सरकार के खिलाफ उठा ही रहे हैं और सरकार से जवाब मांग ही रहे हैं कि भाई क्यों हुआ, कैसे हुआ। मुआवजा का भी विषय सांसद जी ने आप लोगों को बताई है, वो पार्टी का भी डिमांड है। एक चीज जो सरकार अपने बचने के लिए की कि पोस्टमार्टम नहीं कराया, ये सबसे पहला काम उसने, क्योंकि साक्ष्य होता है, कॉज ऑफ डेथ होता है, वो पोस्टमार्टम से पता चलता है। अभी कुछ भी एलिगेशन लगा रहा है इसलिए कि भाई आपने ड्रग ले लिया, ये कर लिया, ये छुपा। हमारा एक सर है यहाँ पे बैठे, हमारा ये कहना है कि भाई ये सब के खिलाफ सरकार के ऊपर एक हम लोग केस फाइल करेंगे सरकार से जवाब लेने के लिए, हाई कोर्ट से इंटरफेयर करने के लिए। भाई ये सारे जो, क्योंकि सरकार मुआवजा देने वाला नहीं है, सरकार परिवार को जो अनुकंपा में नौकरी मांग रहे वो भी नहीं है। आगे सरकार इस तरह से कोई गलती नहीं करे, कोई भी सरकार हो। भाई बेरोजगारी एक समझ लीजिए जो उसका ही दबाव था ना, जब भाई परिवार का एक सहारा बनना है, इसलिए मौत के कुएं में कूद गया लोग 10-10 किलोमीटर इस भादों के महीने में। बहाली होता है नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, जब ठंडा का मौसम होता है तब बहाली देखते हैं। भेड़ बकरी जैसा दौड़ा करके सरकार ने जान ले लिया। 5 साल पहले घोषणा किया था, 2 साल पहले वैकेंसी निकाला था, इलेक्शन है 2 महीना में, इसलिए भादों में दौड़ा करके जान ले लिया।